जय हिंद फ्रेंड्स, नमस्कार। सो फ्रेंड्स, indian airforce ने Israel में एक airbase पर आयोजित बहुपक्षीय Blue Flag exercise में भाग लेने के लिए Five advanced Mirage 2000 aircraft को भेजा है। ध्यान रखें, यह अब तक का सबसे बड़ा और उन्नत aerial exercise है, जिसमें USA, United State of America, India, United Kingdom, Italy, German, France शामिल होते हैं, जिन्होंने Euro Typhoon, F thirty five, F-16, Rafale जैसे अपने 4.5 generation fighter jets भी भेजे हैं। लेकिन Israeli air force first time अपने F thirty five Adir stealth aircraft का उपयोग किया है, जो Lockheed Martin F thirty five stealth के एक मॉडिफाइड वर्जन है। ध्यान रखें, indian airforce के लिए यह पहला exercise है जहां यह जटिल 5th generation fighter jet को समझने में करीब आ रहा है और 5th generation platform में आने वाली टेक्नोलॉजी का एक बड़ी छलांग होता है, जिसका अध्ययन करने के लिए कई वायुसेना के पायलट्स उत्सुक होंगे, क्योंकि भारत को चीनी पक्ष से आने वाले 5th generation के लड़ाकू जेट्स की बड़े पैमाने पर तैनाती के खबरों का सामना करना पड़ रहा है। F thirty five B, F thirty five stealth fighter jets के विमान को एक short take off and vertical landing S T O V L version का शामिल किया जा रहा है। नावल मिग ट्वेंटी नाइन के और indian airforce के S U thirty M K I सात उड़ान भर रहे हैं। इनके साथ जो इन स्क्वाड्रन के पायलट्स को अपने कौशल दिखाने की अनुमति देता है। ध्यान रखें, हमें ये क्यों चाहिए। एक तो चाइना को काउंटर करने के लिए ये तो हो गया, और एक है कि हम फ्यूचर को देखते हुए हमारे advance medium compact aircraft AMCA को रेडी कर रहे हैं, जो कि 2025 में फर्स्ट फ्लाइट करेगा और 2030-29 तक मास प्रोडक्शन में चला जाएगा। तो इसे देखते हुए ये exercise हमारे लिए एक बहुत ही बड़ा इंपॉर्टेंट हो सकता है। साथ साथ 5th generation fighter aircraft के साथ 4.5 जनरेशन एयरक्राफ्ट को मिलाकर कैसे यूज किया जा कैसे यूज किया जाता है, ये ऑपरेशन को अंजाम दिया जाता है, ये भी एक कौशल सीखने को हमारे आर्म फोर्सेस को मिलेगा, क्योंकि आने वाले कुछ ही सालों में हम 5th generation platform के ऊपर जा रहे हैं।